भारत एक ऐसा देश है जहाँ आपको हर गाँव, हर शहर में मंदिर देखने को मिल जाएँगे। लेकिन आपको यह जानकर हैरानी होगी कि भारत ऐसा देश भी है जहाँ के मंदिर अपनी वास्तुकला, अपने इतिहास और रहस्यों के लिए पूरी दुनिया में जाने जाते हैं। इन मंदिरों के रहस्य से वैज्ञानिक भी आश्चर्य से भर जाते हैं। ऐसे ही एक मंदिर के बारे में आपको बताने जा रहे हैं, जिनका निर्माण चोल वंश के राजा ने करवाया था। यह मंदिर तमिलनाडु के तमोर शहर में स्थित है, जिनका नाम बृहदेश्वर मंदिर, जिस मंदिर को स्थानीय रूप से राजेश्वरम और थंजाई पेरिया कोविल के नाम से भी जाना जाता है। इस मंदिर के रहस्य करीब एक हज़ार साल बीत जाने के बाद भी तक इंजीनियरों से लेकर वैज्ञानिक तक कोई नहीं सुलझा पाया है। यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। इसी के साथ यह मंदिर अपनी भव्यता, वास्तुशिल्प और गुंबद की वजह से पूरी दुनिया में जाना जाता है। यह मंदिर विश्व धरोहरों में भी शामिल है। बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण चोल शासक राजा राज राजा प्रथम के शासनकाल में एक हज़ार तीन, एक हज़ार दस ईस्वी में करवाया गया था। माना जाता है कि राज राजा प्रथम भगवान शंकर के प्रथम भक्त थे। इसी की वजह से उन्होंने कई शिव मंदिरों का निर्माण करवाया था। मान्यता यह भी है कि जब राज राजा चोल प्रथम श्रीलंका के दौरे पर गए थे, जब उन्होंने एक सौ प्रसन्न देखा, जिसमें उन्हें इस मंदिर को बनवाने का आदेश मिला था, जिनके बाद ही उन्होंने इस मंदिर का निर्माण कार्य शुरू करवाया था। ग्रेनाइट से बना है मंदिर। बृहदेश्वर मंदिर ग्रेनाइट से निर्मित है। यह मंदिर करीब एक दशमलव तीन लाख वजन के ग्रेनाइट पत्थरों से बनवाया गया है, जबकि इस मंदिर के सौ किलोमीटर के दायरे में ग्रेनाइट पत्थर मिलते ही नहीं हैं। माना यह भी जाता है कि यह दुनिया का पहला ऐसा मंदिर है जो केवल ग्रेनाइट पत्थरों से निर्मित है। तेरह मंजिला यह मंदिर, जिसकी ऊंचाई करीब छाछठ मीटर है, इस मंदिर का निर्माण पत्थरों को आपस में किसी केमिकल या चूने से जोड़कर नहीं, बल्कि पत्थरों के खांचे काट कर उन्हें आपस में फंसाकर उसका निर्माण कराया गया था। बिना नींव का मंदिर इस मंदिर का एक और बड़ा रहस्य है, वो इस मंदिर का आर्किटेक्चर पानी वास्तुशिल्प है। आपको जानकर हैरानी होगी कि यह मंदिर बिना नींव के बना है, अर्थात इस मंदिर के निर्माण के समय कोई नींव नहीं खोदी गई थी, बल्कि सीधे ज़मीन के ऊपर से ही मंदिर का निर्माण करना शुरू कर दिया गया था, जो एक हज़ार साल बाद भी वैसा ही खड़ा है। मंदिर के शीर्ष पर लगा भारी भरकम पत्थर इस मंदिर से जुड़ा एक रहस्य और है। कहा जाता है कि इस मंदिर के शीर्ष पर रखा करीब अट्ठासी टन वज़न का पत्थर, जिसके ऊपर करीब बारह फीट का सोने का कलश रखा हुआ है, जिस पर सूरज की रोशनी पड़ने पर धरती पर कोई परछाई नहीं दिखती है और जब चाँद की रोशनी होती है तो भी किसी तरह की कोई परछाई ज़मीन पर नहीं दिखती है। केवल बिना शीर्ष के मंदिर की ही परछाई देखने को मिलती है। यह मंदिर का शीर्ष एक ही पत्थर को तराश कर बनाया गया है। अब उससे भी हैरानी की बात यह है कि अट्ठासी टन वज़न के इतने भारी भरकम पत्थर को इतनी ऊंचाई पर बिना क्रेन से पहुंचना और ऐसे लगाना कि एक हज़ार साल बाद भी नहीं हिले, यह भी अपने आप में बेहतरीन आर्किटेक्चर का सबूत है। भगवान शिव को समर्पित मंदिर बृहदेश्वर मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। इस मंदिर में जो शिवलिंग स्थापित है, उनके ऊपर एक विशाल पंचमुखी नाग अपने फन को फैलाए बैठे हैं, जैसे मानो कि भगवान भोलेनाथ को छाया दे रहे हों। उसी के साथ साथ इस मंदिर में दोनों ओर छः छः फीट की दूरी पर मोटी दीवारें बनी हैं, जिसकी बाहरी दीवार पर बनी बड़ी आकृति को विमान कहा जाता है। वही मुख्य विमान को दक्षिण मेरु कहा जाता है। मंदिर में विशाल नंदी की प्रतिमा है स्थापित। इस मंदिर की एक विशेषता और है, वह यह कि भगवान शिव की सवारी नंदी की भी विशालकाय प्रतिमा स्थापित है। इसे भी एक ही पत्थर से तराश कर बनाया गया है। इसकी ऊंचाई तेरह फीट है। विश्व धरोहरों में शामिल है बृहदेश्वर मंदिर। बृहदेश्वर मंदिर को वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में यूनेस्को ने अपनी विश्व धरोहरों में शामिल किया था। इस मंदिर में संस्कृत और तमिल भाषा में शिलालेख है, जिसमें आभूषणों से जुड़ी जानकारी दी गई है।